हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल मैं आपको शाम की shift का वो नहीं दे पाया, मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी। तो आपको मैं कल की जो वो थी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, और जिस बच्चे को भी पीडीएफ लेनी है नीचे टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लो भाई, ठीक है। और जो बच्चा पहली बार हमारे चैनल पर वीडियो देख रहा है <clears throat> तो दोस्त अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर का बटन दबा करके और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले, ताकि हमारी हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। ठीक है दोस्तों, तो देख लेते हैं क्वेश्चन। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें चार तरीके के, चार मेथड के क्वेश्चन लेकर आया हूँ मैं, चारों देखने भाई आपको, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं ऐसे ऐसे। दो सिक्के उछाले गए हैं तो कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता बताओ। तो दोस्तों अगर दो सिक्के उछाले जाएंगे तो उसमें हेड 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 टेल या टेल टेल या टेल हेड आने की प्रायिकता होगी, पर इन्होंने पूछा एक हेड आने की प्रायिकता, कम से कम एक हेड तो होना चाहिए, कम से कम। तो एक हेड कम से कम है, एक हेड, एक हेड, इन तीनों में है। तो क्या होता है प्रायिकता निकालने के लिए, क्या होता है किसी इवेंट के होने की संभावना उसको भाग कर देते हैं कुल संभावना से, मतलब कि बटे में लिख लेते हैं, यही उनका आंसर होता है। तो कुल इवेंट होने की संभावना तीन है, एक एक हेड आने की, और कुल, कुल संभावना कितनी है चार, चार संभावना हो सकती है, तो तीन बटे चार इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। ये तो इसका आंसर हो गया। किसी ए और बी का रेशो ये है और बी सी का रेशो ये है, चार बटे दो बटे तीन, चार बटे तीन। ए बी सी का रेशो क्या होगा? तो दोस्तों इसकी एक शॉर्ट ट्रिक होती है, आपको याद रखनी है, सिर्फ ये तीन चिन्ह याद रखने हैं आपको, ये तीन एरो। ए बी की ratio two is to three है, बी सी का ratio four is to three है, तो आपको ए बी सी का निकालना है, तो दो की इसमें कर दो एक आ जाएगा, इसमें कर दो बी का आ जाएगा, और इन दोनों कर दो सी का आ जाएगा। आशा करता हूँ आपको समझ में आएगा। आपको वीडियो को रोकिए यहीं पे और एक बार इनको देखिए, ये तीन चिन्ह लगाने हैं आपको ऐसे ही, चार दूनी आठ, चार, चार दूनी आठ, चार तीय बारह और तीन तिया नौ, ये इनका आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कई बार। और देख लेते हैं, सात छात्रों के अंकों का औसत चौदह है, छह छात्रों के अंकों का अंक अट्ठारह, बारह, पंद्रह, ग्यारह, तेरह, ग्यारह, सत्रह है, तो सातवें छात्र के अंक ज्ञात कीजिए। तो सात छात्रों के अंक दोस्तों सात गुणा चौदह यानी कि अट्ठानवे हो जाएंगे, और छह छात्रों के अंक अट्ठारह, बारह, पंद्रह, तेरह, ग्यारह, चौदह को जोड़ेंगे तो छियासी आ जाएगा। तो सातवें छात्र के अंक आ जाएंगे, अट्ठानवे में से छियासी जाएंगे, बारह अंक आ जाएंगे उसके। वीडियो को रोको और एक बार इसको देखो, ठीक है दोस्तों, और वीडियो पूरी देखा करो, लास्ट वाला क्वेश्चन भी देखा करो। कितने वर्ष में बारह परसेंट वर्षों वर्ष दर से तीन हज़ार का साधारण ब्याज एक हज़ार अस्सी हो जाएगा। तो दोस्तों पी तीन हज़ार है हमारी जो प्रिंसिपल अमाउंट है, और जो उसका इंटरेस्ट मिला है हमें एक हज़ार अस्सी मिला है, और कितना रेट है, बारह परसेंट का रेट है। तो कितने टाइम में एक हज़ार अस्सी हो गया इस पर, ये पूछा है ना इन्होंने। तो ऐसा ही हमारा पी गुणा आर गुणा टी और भाग कर देंगे सौ से, ये इसका एस आई का फॉर्मूला होता है। बड़ा सिंपल है, आपको इसमें कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं। वैसे अगर आपको शॉर्ट ट्रिक चाहिएगी तो मैं इसकी भी शॉर्ट ट्रिक बता दूंगा, ठीक है दोस्तों। एक हज़ार अस्सी, तीन हज़ार पी आ गया हमारा, आर कितना है बारह, और टी निकालना है हमें, और भाग कर देंगे सौ से। तो इनकी हम पहले तो सौ से यहाँ दो, दो जीरो काट लेंगे, अब इनकी क्रॉस गुणा कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। ये ऐसे यहाँ पे इसकी गुणा हो जाएगी तो क्या बचेगा इसकी, इसमें होंगी, पहले तो इसे कर लेते हैं, बारह की छत्तीस, तीन सौ साठ टी आ जाएगा वो, ये इधर कितना आ जाएगा एक हज़ार अस्सी। तो टी की निकालेंगे तो एक हज़ार अस्सी को भाग कर देंगे तीन सौ साठ से, तो टी कितना आ गया तीन ही, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आप सारी वीडियो देखते रहिए, और जिसका पेपर है बेस्ट ऑफ लक, और अच्छे से पेपर करके आइएगा, ठीक है दोस्तों। और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो भाई दोस्तों, ठीक है। और जितने भी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उनमें से कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं वैसे डिजिट तो सेम नहीं हो सकती, पर कहीं ना कहीं क्वेश्चन बिल्कुल सेम आ रहे हैं। अगर आप सारी वीडियो देख के जाइएगा, कल मैंने एक एडवांस मैथ की वीडियो अपलोड करी थी, आप उसको भी देख के जाइएगा, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद।